तो Exercise 10.1 का क्वेश्चन नंबर हमारा पहला है। ये हमसे कह रहा है एक रेखा खींचिए और उसके बाहर स्थित कोई बिंदु सी लीजिए। केवल पैमाना और प्रकार का प्रयोग करते हुए सी से होकर ए बी के समांतर एक रेखा खींचनी है। तो मान लो हम सबसे पहले आपको रफली समझाते हैं। मान लो हमारी ये कोई रेखा है ए बी, इसके समांतर क्या खींचना है हमें, एक रेखा सी डी खींचनी है, ठीक है। और यहाँ पे इन्होंने कहा है इसके बाहर कोई बिंदु सी लेना है, ये इस रेखा के बाहर है, इसी के समांतर हमें रेखा खींचनी है। और हमको पता है दो समांतर रेखाएं हमारी तभी होती हैं जब हमारा ये वाला कोण और ये वाला कोण, जिसे हम एकांतर कोण कहते हैं, ये बराबर होते हैं, तो ही हमारी ये दोनों रेखाएं जो होती हैं वो कैसी होती हैं, वो हमारी रेखाएं कैसी होती हैं, समांतर रेखाएं होती हैं। तो इसी को फॉलो करते हुए हम अपना चित्र जो है बनाएंगे। हमने कोई भी रेखा जो है यहाँ पे खींच ली ए बी, ठीक है, कोई भी रेखा हमने ए बी खींच ली, इसके बाहर हमने कहीं पर भी एक बिंदु सी ले लिया, तो ये बिंदु हमारा क्या है, सी। अब इस सी से होकर ही हमें क्या खींचना है, एक समांतर रेखा खींचनी है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इस सी को हम मिला देंगे। किससे मिला देंगे, ए बी से। ए बी जो हमारी रेखा है उस पर हम मिला देंगे। हमने मिला दिया। अब हमारा जो ये एंगल बन रहा है, चाहे ये वाला एंगल हो चाहे ये वाला एंगल हो, ये एंगल इसके बराबर होगा, ये एंगल हमारे इसके बराबर होगा। तो ये वाला जो एंगल है उसके बराबर हमें ऊपर से इधर साइड में एक एंगल बनाना होगा सेम। तो हमने क्या किया है, प्रकार में एक चाप भर लिया और हमने चाप जो है इस तरीके से लगा दिया। और ये जो चाप है ये हमारा हटना नहीं चाहिए, सेम उसी चाप से इस बिंदु सी से एक चाप जो है हम इधर की साइड में इस तरीके से ये चाप लगा दिया। अब हम क्या करेंगे, ये वाली जो दूरी है हमारी, ठीक है, इसको हम प्रकार में भर लेंगे, ठीक है, इसको हमने प्रकार में भर लिया और यहाँ पे हमने रखा, यहाँ पे इस तरीके से हमने चाप लगा दिया, चाप लगा दिया। अब ये जो पॉइंट हमको मिला है उसको हम यहाँ पे इस तरीके से एक समांतर रेखा बना देंगे। तो ये रेखा जो है वो हमारी ए बी के समांतर रेखा हो जाएगी। यही हमसे कहा था, बाहर ए बी के बाहर स्थित कोई बिंदु सी से ए बी के समांतर एक रेखा खींचनी थी, तो ये ए बी के समांतर रेखा ये जो है वो हमारी खिंच गई है। इस तरीके से पहला क्वेश्चन जो है वो हमारा कंप्लीट हो गया। अगला हमारा क्वेश्चन है दूसरा, ये हमसे कह रहा है एक रेखा एल खींचिए और एल पर स्थित किसी भी बिंदु पर एल पर लंब खींचिए। इस लंब रेखा पर एक बिंदु एक्स लीजिए जो एल से 4 सेंटीमीटर की दूरी पर हो। एक्स से होकर एल के समांतर एक रेखा एम खींचिए।
तो क्वेश्चन जो हमारा दूसरा है, इसके कहने का मतलब क्या है? इन्होंने कहा है एक रेखा एल लो, तो हमने कोई रेखा एल ले ली। फिर इस पर हमें क्या करना है, लंब बनाना है। तो इस तरीके से हमने लंब बना दिया, ठीक है। और ये कह रहे हैं ये जो लंब हमने खींचा है उसमें हमें एक्स पॉइंट लेना है, और एक्स पॉइंट जो है उसकी दूरी, मतलब यहाँ से और एक्स की दूरी जो है कितनी है, चार सेंटीमीटर की है। और इसी एक्स से होते होते हुए, ठीक है, इस रेखा के समांतर रेखा हमें एम खींचनी है। तो ये जो है हमें रचना करनी है। तो चलिए करते हैं अपनी रचना। इन्होंने रेखा एल की लंबाई जो है वो नहीं बताई है, तो हम क्या करेंगे, कोई भी रेखा हम एल जो है इस तरीके से खींच लेते हैं। तो ये जो है वो हमारी रेखा कौन सी है, एल रेखा है। इस पे हमें क्या करना है, लंब बनाना है। तो कोई भी पॉइंट हम यहाँ पे ले लेते हैं। पी पॉइंट जो है मान लो हमने यहाँ पे ले लिया। अब यहाँ पे हमें यहाँ से हमें लंब बनाना है। लंब बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, नब्बे अंश का कोण बनाना पड़ेगा। तो नब्बे अंश का कोण जो है वो हमारा कैसे बनता है, क्या करेंगे, इस पॉइंट पे हम अपना प्रकार जो है वो रखेंगे और यहाँ से उसी चाप से ही एक चाप यहाँ पे लगाएंगे और ये जो हमको पॉइंट मिला है यहाँ पर से ही हम दूसरा चाप लगाएंगे। एक चाप हम कहाँ लगा देंगे, ऊपर लगा देंगे। और ये वाला जो हमको पॉइंट मिला था यहाँ से हम क्या करेंगे, इसी चाप के ऊपर चाप लगा देंगे। अब हमको कौन सा पॉइंट मिला है, अब हमको ये पॉइंट जो है वो हमको मिला है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, पी से होकर इस ये जो पॉइंट मिला था हमने यहाँ पे एक रेखा खींच दी, ठीक है। अब हमें क्या करना है, प्रकार में चार सेंटीमीटर भरना है, ठीक है। प्रकार में हम चार सेंटीमीटर भर लेते हैं। तो हमने प्रकार में चार सेंटीमीटर जो है वो भर लिया, ठीक है। और यहाँ पे चाप लगा दिया और ये जो चाप लगाया है यही हमारा क्या है, एक्स है, ठीक है। अब इसी एक्स पॉइंट से होकर ही हमें क्या खींचना है, एक समांतर रेखा खींचनी है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे भाई, हम हम समांतर रेखा खींचनी है तो सेम ऐसे ही ये जो हमारा कोण होगा इसके बराबर यहाँ पे कोण होना चाहिए। मतलब ये जो कोण हमारा बन रहा है इसी के बराबर हमारा इधर भी कोण बनना चाहिए, तो हमारी समांतर रेखा खींची जाएगी। तो हम क्या करेंगे, ये जो हमने चाप लगाया था इसी के बराबर ही चाप जो है हम यहाँ से इस तरीके से लगा देंगे। ये चाप हमने लगा दिया। अब यहाँ पे हमारी ये वाली जो दूरी थी, ठीक है, इसको भी हमने अपने प्रकार में भर लिया और यहाँ पे रखा, यहाँ पे इस तरीके से चाप लगा दिया। अब चाप हमने लगा दिया। अब हम क्या करेंगे, एक रेखा खींच देंगे, ठीक है। इस तरीके से हमने रेखा ये खींच दी। अब ये रेखा इस रेखा के क्या हो जाएगी, समांतर हो जाएगी। और इस रेखा का नाम क्या रख देंगे हम, एम रख देंगे, ठीक है। इस तरीके से ये एल रेखा के समांतर कौन सी रेखा हमारी बन गई है, एम रेखा जो है वो हमारी बन गई है। तो ये हो गया हमारा दूसरा क्वेश्चन। अब करेंगे हम तीसरा क्वेश्चन। ये कह रहा है मान लीजिए एल एक रेखा है और P एक बिंदु है जो L पर स्थित नहीं है। P से होकर L के समांतर एक रेखा M खींचिए। अब P को L के किसी बिंदु Q से जोड़िए। M पर कोई अन्य बिंदु R चुनिए। R से होकर PQ के समांतर एक रेखा खींचिए। मान लीजिए यह रेखा L से S पर मिलती है। समांतर रेखाओं के इन दोनों युग्मों से बनी आकृति को क्या कहते हैं? तो इनके कहने का मतलब क्या है, देखो क्या करना है, हमें एक रेखा L लेनी है, ठीक है, और इस पर हमें क्या लेना है, इसके बाहर एक बिंदु P ले लेना है। P हमने ले लिया। अब ये क्या कह रहे हैं, P जो है वो बाहर स्थित है और P से होकर L के समांतर एक रेखा खींचनी है, ठीक है, हमने एक रेखा खींच दी। फिर ये कह रहे हैं कि रेखा जब हमने खींच दी उसके बाद हमें क्या करना है, P को L के किसी बिंदु L Q से जोड़िए, ठीक है, L पर कोई बिंदु हमने क्या मान लिया है, Q मान लिया है। अब इन दोनों को हमें क्या कर देना है, जोड़ देना है। फिर अब हमें क्या करना है, इस PQ के समांतर हमें क्या खींचना है, एक रेखा खींचनी है, ठीक है। ये जो रेखा है वो हमारी क्या हो जाएगी, R और S हो जाएगी, ठीक है, S हो जाएगी। मतलब ये आकृति जो है इस तरीके से हमें बनानी है। अब देखिए, देखते हैं हमारी आकृति कैसे बनती है। तो क्या करेंगे, सबसे पहले हम एक रेखा खींचते हैं, ठीक है, कोई नाप इन्होंने नहीं दी है तो हमने एक रेखा खींच दी। और ये जो रेखा है हमारी कौन सी है, L रेखा है। इसके बाहर हमने कोई बिंदु जो है वो P मान लिया है। अब P तो हमने मान लिया है, अब क्या करेंगे भाई, P को, P तो हमने मान लिया, मान लो यहाँ पे कोई बिंदु जो है वो हमने X बना दिया, X ये बिंदु हमने बना दिया। अब P को हम X से मिला देते हैं, ठीक है, मिला दिया हमने भाई, P को X से हमने मिला दिया। अब क्या करना है, P को X से, X के बारे में उन्होंने बताया नहीं है, फिर भी हमने ये समांतर रेखा खींचने के लिए ये X बनाया है। अब ये कोण और इधर जो हमारा कोण बनेगा वो बराबर होना चाहिए, तभी तो हम एक समांतर रेखा खींचेंगे। तो क्या करेंगे, हम यहाँ पे एक चाप लगाएंगे, ठीक है, कोई भी त्रिज्या का हम चाप जो है वो यहाँ पे लगा सकते हैं, आपकी मर्जी है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे एक चाप जो है वो लगा दिया, चाप हमने लगा दिया। अब यही चाप जो है हमें इधर भी लगाना होगा। अब क्या करेंगे, अब ये जो दूरी है हमारी इसको हम माप लेंगे। ये दूरी हमने माप ली, भर ली अपने प्रकार में। अब यहाँ से लेकर हम यहाँ पे एक चाप लगा देंगे। अब हमको एक पॉइंट मिला है, ये जो पॉइंट मिला है उसको हम P से मिलाते हुए क्या करेंगे, खींच देंगे, ठीक है, एक रेखा खींच देंगे। ये जो हम रेखा खींचेंगे ये हमारी L रेखा जो है उसके समांतर रेखा होगी। अब ये जो हमने रेखा खींची है वो हमारी कौन सी रेखा होगी, M रेखा होगी, इतना इन्होंने बोला था। अब ये कह रहे हैं कि इस पे कोई Q बिंदु लेना है, तो मान लो इस पे हमें कोई कोई बिंदु जो है वो हमने Q ले लिया। अब हमने बिंदु जो है वो Q ले लिया है तो हम क्या करेंगे, इस PQ को मिला देने। इन्होंने कहा था पहले रेखा खींचनी है हमें, समांतर रेखा, फिर हमें P को Q से मिलाना था, ठीक है। अब हमने P और Q को मिला दिया। P और Q को मिलाने के बाद इन्होंने क्या कहा है कि M पर कोई बिंदु R चुनिए, ठीक है। ये हमारी M रेखा है, इस पर कोई बिंदु हमने R जो है वो चुन लिया है। मान लो हमने यहाँ पे R बिंदु जो है यहाँ पे ले लिया। R बिंदु से होकर PQ के समांतर एक रेखा खींचनी है, मतलब ये जो हमारा PQ है इसके समांतर हमें यहाँ पे एक रेखा खींचनी है। तो PQ के समांतर रेखा खींचनी है ना, तो क्या करेंगे, ये जो हम हमारा कोण है सेम कोण हमारा यहाँ पे बनना चाहिए, तभी वो हमारी PQ के समांतर होगी। तो हमारा हम क्या करेंगे, कोई दूसरा चाप बना लेते हैं, ठीक है। ये चाप जो है वो हमने बनाया और सेम चाप जो है हम यहाँ पे बना लेते हैं, इस तरीके से हमने बना लिया। अब ये दूरी जो है हमारी यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो दूरी है, ठीक है, इसको हम भर लेंगे प्रकार में, ये हमने भर ली, ठीक है। अब इसी दूरी से ही हमें क्या करना है, यहाँ पे चाप लगा देना है। अब हमको एक पॉइंट मिला है यहाँ पे, ये पॉइंट। अब इसको मिलाते हुए हम क्या करेंगे, आर से एल पर एक रेखा खींच देंगे, ठीक है। हमने आर से एल पर एक रेखा खींच दी, ठीक है। इसको हम थोड़ा सा आगे बढ़ा लेते हैं, ठीक है। अब हमारा ये जो ये जो हमारा रेखा एल पे जो पॉइंट मिला है वो हमको देना है नाम एस, ठीक है। इस तरीके से हमको एक आकृति मिल गई है पी क्यू एस आर, ठीक है। एक हमको आकृति मिली है पी क्यू एस आर, ठीक है। ये जो हमारी आकृति बनी है, ये कह रहे कैसी आकृति बनी है, तो भाई ये हमने खींची थी एल, एल के समांतर एम खींचा था, ठीक है। और हमने अभी क्या किया है, पी क्यू के समांतर आर एस खींचा है, तो ये इसके समांतर, ये इसके समांतर, तो हमारी बनी हुई आकृति क्या हो जाएगी, यह एक कैसा चतुर्भुज है, समांतर चतुर्भुज है, ठीक है। इस तरीके से लिख देंगे। हमारी एक्सरसाइज जो है पूरी कंप्लीट हुई। उम्मीद है आपको सबको समझ में आया होगा। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना आप नहीं भूलेंगे।